ये पानी है। पानी से हम हाथ थोड़ा सा धो लेते हैं। अब पानी हमारे हाथ में लग गया। इस पानी को हम हटाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे? रुमाल से इसको पोंछेंगे। अब पानी इस रुमाल के अंदर आ गया। तो आप लोग जानते हैं कि पानी कैसे इस रुमाल में आ गया।
जब हम तौलिए से हाथ पोंछते हैं तो हाथ सूख जाता है, तौलिया पानी को सोख लेता है या लालटेन की बत्ती से तेल मिट्टी का ऊपर चढ़ जाता है। इसमें क्या होता है कि जो रेशे होते हैं, जैसे कपड़े के अंदर या लकड़ी के अंदर जो होते हैं रेशे होते हैं, रेशों के बीच में पतली पतली नलियाँ होती हैं। जैसे ये शीशे की नली आप देख रहे हैं, ठीक इसी तरह की नलियाँ होती हैं। इससे पानी ऊपर की ओर चढ़ जाता है। अब ये देखिए, ये शीशे की दो छोटे टुकड़े हैं एक ही आकार के। इन एक ये टुकड़ा है, एक ये। इन दोनों को हमने के बीच में एक पहले ये माचिस की तीली लगा दी। देख रहे हैं माचिस की तीली लगी हुई है। फिर इसमें हमने रबड़ बैंड से इसको बाँध दिया। अब इससे हुआ क्या कि जिस तरफ़ हमने ये माचिस की तीली लगाई है, वहाँ पर या जो दूरी है वो सबसे ज़्यादा है, यानी कि यहाँ पे केशिका चौड़ी है। लेकिन दूसरी तरफ़ जहाँ पे माचिस की तीली नहीं है, वहाँ पे जगह एकदम कम है, यानी कि यहाँ पे एकदम पतली केशिका है। अब जब हम इसको पानी में रखेंगे तो देखते हैं क्या होता है। ये देखिए, जब हमने इसको पानी में रखा तो जिस तरफ़ तो जिस तरफ़ माचिस लगी थी, यानी कि केशिका चौड़ी थी, वहाँ पानी सबसे कम चढ़ा। लेकिन दूसरी तरफ़ जहाँ केशिका पतली थी, वहाँ पानी देखिए सबसे ऊपर तक चढ़ता चला गया है। देखा आप लोगों ने?
आप देख रहे हैं कि इसमें यहाँ तो इसकी ऊंचाई कम है और जैसे जैसे इधर बढ़ते जाते हैं ऊंचाई बढ़ती जाती है। और एक देखिए वक्र सा आपको दिखाई पड़ रहा है। इसका क्या सिद्धांत है? बहुत अच्छा सिद्धांत है जिसको आप केशकत्व कह सकते हैं। पृष्ठतनाव बल और असंजक बल। असंजक बल क्या है कि इस शीशे और पानी के बीच एक आकर्षण बल लगता है, इसी को हम असंजक बल कहते हैं। और असंजक बल और पृष्ठतनाव बल के कारण पानी ऊपर उठता है। तौलिए से जब गीला हाथ या शरीर पोंछते हैं तो पानी तौलिए में चला जाता है, यानी तौलिया उसको सोख लेता है। तो उसमें महीन महीन केस नलियाँ होती हैं जिसकी सहायता से पानी उसके अंदर।